हेलो बच्चों, आज मैं आपको क्लास टेंथ का सीबीएसई का जो स्टैंडर्ड का मैथ्स का sample paper है 2021 का, ठीक है, वो कराऊँगी। इसमें हमने पार्ट ए कर लिया है, पार्ट बी भी स्टार्ट कर दिया था जिसमें हमने टू मार्क्स के क्वेश्चंस कर लिए। तो आज हम थ्री मार्क्स वाले क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन आपके पास है यहाँ पर, prove that two minus root three is irrational given that root three is irrational. कह रहा है आपको यहाँ पर प्रूव करना है कि जो टू माइनस रूट थ्री है ना वो इरेशनल है, जबकि एक चीज आपको पहले से दे रखी है कि रूट थ्री जो है वो इरेशनल है ही है, तो आपको ये पूरे को भी इरेशनल प्रूव करना है, ठीक है ना। चैप्टर नंबर वन का ये क्वेश्चन है आपके पास। चलो देखते हैं इसको हम करेंगे कैसे। सबसे पहले पता है हम क्या करते हैं, यहाँ पर लेट कर लेते हैं कि जो टू माइनस रूट थ्री है ना वो एक रैशनल नंबर है, ठीक है। अब जब ये रैशनल नंबर है तो फिर मैं इसको p upon q या a upon b की फॉर्म में लिख सकती हूँ, लिख सकती हूँ ना। तो two minus root three is equals to a upon b, ठीक है। जबकि ये a और b क्या है, a and b are coprime numbers. Coprime numbers वो नंबर्स होते हैं जिनका एचसीएफ जो है वो वन होता है, और इसके साथ साथ जो b है वो कभी भी जीरो नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो अब हमने पता है यहाँ पर क्या किया, इस रूट थ्री को मैं इधर ले आई और ये a minus B इधर आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने बेस सेम कर लिया तो two b minus a upon में b is equals to root three आ गया। तो देखो हमको पता था कि जो रूट थ्री है वो इरेशनल है, तो इसका मतलब ये तो इरेशनल है, तो फिर ये भी इरेशनल ही होगा ना, क्योंकि एक रैशनल नंबर और इरेशनल नंबर तो इक्वल नहीं हो सकते, नहीं हो सकते ना, तो फिर ये दोनों तो इक्वल नहीं हो सकते। तो हम वही चीज यहाँ लिख देते हैं, since a and b are integer we get two b minus a upon b is equals to root three, ठीक है, is irrational and so root three is rational. अगर ये रैशनल है तो फिर ये रूट थ्री भी हमारे पास रैशनल होगा क्योंकि ये दोनों इक्वल है। <coughs> सॉरी, लेकिन हमारे को क्वेश्चन में तो पहले से ही दे रखा है कि रूट थ्री हमारा इरेशनल है, but root three is an irrational, ये हमको गिवन है पहले से ही क्वेश्चन में, which contradicts our assumption, या फिर हमारी जो हमने ऊपर स्टेटमेंट लिखी है कि टू माइनस रूट थ्री जो है वो रैशनल नंबर है, उसको ये कॉन्ट्राडिक्ट करता है। तो इससे ये प्रूव होता है कि टू माइनस रूट थ्री जो है वो इरेशनल ही है। Therefore two minus root three is an irrational number, क्योंकि एक रैशनल नंबर और एक इरेशनल नंबर इक्वल नहीं हो सकते, ठीक है ना। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर 27। एक क्वेश्चन इरेशनल नंबर का जरूर आएगा ही आएगा, तो आप इसे अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है। चलो क्वेश्चन 28 देखते हैं। इसमें आपको इंटरनल चॉइस मिली है, एग्जाम में जो आपको अच्छे से आता है आपको वो अटेम्प्ट करना है। यहाँ पर हम दोनों ही क्वेश्चन समझेंगे। यहाँ पर लिखा है if one root of a quadratic equation is, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है आपको ये, उसका एक रूट दे रखा है two by three, then find the value of p. तो आपको क्या करनी है, इस पी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है and the other roots of the equation, और उसके बाद जो बाकी के रूट्स हैं इक्वेशन के वो फाइंड करनी है। तो सबसे पहली बात तो जो इक्वेशन हमको ये दे रखी है इससे हम पी की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो कैसे निकालेंगे, एक रूट तो हमको दे रखा है ना टू बाय थ्री, तो फिर हम क्या करते हैं इस x की जगह टू बाय थ्री रख देते हैं, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपके पास टू टू जा फोर, थ्री थ्री जा नाइन, और यहाँ पर आ जाएगा two p plus upon three, two p upon में थ्री प्लस फोर, इसको इससे काट दिया मैंने, तो four upon three plus two p upon three plus four is equals to zero, ठीक है ना। अब जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा four plus two p upon में three is equals to minus four, इस प्लस के फोर को मैं उधर ले गई, ठीक है। अब क्या करते हैं हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो four plus two p is equals to minus twelve, two p is equals to minus twelve और minus four, two p is equals to कितना आ गया आपके पास माइनस सिक्सटीन। यहाँ से पी की वैल्यू आ गई आपकी माइनस सिक्सटीन अपॉन में टू, कट किया तो एट आ गई। पी की वैल्यू तो चलो हमारी निकल गई। अब हमारे पास जो ये इक्वेशन थी three x square plus p x plus four is equals to zero, तो अब यहाँ पर पी की वैल्यू रख देते हैं तो minus eight x plus four is equals to zero हो गई। अब हमारे को इसके और रूट्स निकालने हैं, तो मिडल टर्म स्प्लिट करके, ये वाली टर्म स्प्लिट करके हम बाकी के रूट्स निकाल सकते हैं। तो चलिए स्प्लिट करते हैं। तो माइनस सिक्स एक्स और माइनस टू एक्स ले लिया, क्यों? क्योंकि प्लस माइनस करके तो आपको चाहिए माइनस का एट एक्स और मल्टीप्लाई करके आपको चाहिए ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। तो सिक्स टू जो ट्वेल्व, तो ट्वेल्व भी हो जाएगा और प्लस करेंगे तो प्लस माइनस करेंगे तो माइनस का एट एक्स आ जाएगा। अब इन दोनों के एक पेयर बना लिया और इन एक सेकेंड प्लस का फोर भी है यहाँ।
plus four is equals to zero. इन दोनों के एक पेयर बना लिया, ठीक है। इन दोनों में से मेरे पास थ्री एक्स कॉमन आ रहा है तो यहाँ पर बचा एक्स माइनस का टू। इन दोनों में से टू कॉमन आ रहा है तो यहाँ भी एक्स माइनस टू बचा, बाहर माइनस है तो अंदर का साइन चेंज हो गया, ठीक है ना। तो थ्री एक्स माइनस टू एक आ गया और एक्स माइनस टू एक आ गया। यहाँ से मेरे पास एक बार एक्स की वैल्यू आ गई टू बाय थ्री और एक बार एक्स की वैल्यू आ गई टू। तो देखो टू बाय थ्री तो मुझे पहले से ही दे रखी थी, दे रखी थी ना, तो अब एक्स की वैल्यू कितनी आ गई टू। तो अदर रूट मेरा कौन सा निकल गया, अदर रूट is to, ठीक है। तो ये था आपके पास क्वेश्चन ट्वेंटी एट। चलिए अब इसका जो इंटरनल चॉइस में हमको एक क्वेश्चन दे रखा है वो देखते हैं। क्या रहा है, the roots alpha and beta of quadratic equation, एक इक्वेशन दे रखी है उसके रूट्स हैं alpha and beta, such that alpha minus beta आपको दे रखा है वन, आपको इस के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो ये भी चैप्टर नंबर टू का क्वेश्चन था, ये भी चैप्टर नंबर टू का ही क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपको जरूर पता होना चाहिए कि कौन से चैप्टर के आए हैं, देखते ही पता चल जाना चाहिए ये आपको, ठीक है ना। देखो एक चीज आपको दे रखी है यहाँ पर, alpha minus beta is equals to one है और अल्फा और बीटा इसके रूट्स हैं, तो अल्फा प्लस बीटा क्या होगा, वो आपके पास फाइव होगा। कैसे होगा अल्फा प्लस बीटा आपके पास फाइव? आपके पास जो इक्वेशन होती है वो ये होती है x square minus alpha plus beta x plus alpha beta. तो देखो इस अल्फा प्लस बीटा की जगह ये फाइव ही तो लिखा है, यहाँ पर लिखा है ना एक्स के साथ, तो इसका मतलब अल्फा प्लस बीटा आपके पास फाइव है। अब आप यहाँ से कोई सी भी इक्वेशन इसको वन ले लो और इसको टू ले लो, ठीक है। अब मैं क्या करती हूँ, इक्वेशन वन से अल्फा की वैल्यू निकाल लेती हूँ, <coughs> सॉरी, वो आपके पास आ जाएगा वन प्लस बीटा, और इसको क्या करती हूँ, पुट कर देती हूँ इक्वेशन टू में। तो alpha plus beta is equals to five है, तो अल्फा की जगह मैंने वन प्लस बीटा रख दिया और ये वाला बीटा ऐसी है इज इक्वल्स टू फाइव। यहाँ पर हो गया टू बीटा और इस वन को मैं उधर ले गई, ठीक है ना। तो two beta is equals to four, यहाँ से बीटा की वैल्यू आ गई आपके पास, तो बीटा की वैल्यू आई टू। अब इस बीटा की वैल्यू को आप क्या करो, पुट कर दो, किसी भी इक्वेशन में कर सकते हो, मैं फर्स्ट में कर देती हूँ, पुट इन इक्वेशन वन, ठीक है। तो alpha minus beta is equals to one, तो अल्फा ऐसे रहने दो, बीटा की जगह टू रख दो, तो यहाँ से आपके पास अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन प्लस टू थ्री आ जाएगी। चलो अल्फा और बीटा की वैल्यू तो मुझे मिल गई, मुझको कह रहा है कि के की वैल्यू निकालो। देखो अभी मैंने आपको यहाँ बोला अल्फा प्लस बीटा ये फाइव लिखा है उसकी जगह, और यहाँ पर होता है अल्फा इंटू बीटा, तो उसकी जगह आपके पास क्या लिखा हुआ है, अल्फा इंटू बीटा की जगह वो आपके पास लिखा है यहाँ पर थ्री ब्रैकेट में के माइनस का वन, ये लिखा है, ये रहा पूरा। तो अल्फा की जगह अल्फा की वैल्यू रख दो थ्री, बीटा की जगह बीटा की वैल्यू रख दो two, is equals to three K minus three. ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई का है और ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई का है। थ्री टू जा सिक्स, ये प्लस का थ्री आ जाएगा, nine is equals to three K, यहाँ से के की वैल्यू कितनी आ गई, नाइन अपॉन में थ्री, कट किया तो थ्री आ गई, और हमारे को के की वैल्यू ही निकालनी थी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। देखो, in the figure A B C D is a square of side fourteen centimetre, semi circles are drawn with each side of square as diameter, find the area of shaded region. आपसे क्या कह रहा है यहाँ पर, ए बी सी डी जो है ना, ये आपके पास क्या है, एक स्क्वायर है, उसकी साइड आपको दे रखी है फोर्टीन सेंटीमीटर। आपको पता है स्क्वायर की सारी साइड सेम होती है, ठीक है। अब वो आपसे कह रहा है यहाँ पर सेमी सर्कल्स बनाए गए, ये रहे, जैसे एक सेमी सर्कल आपके पास ये रहा और एक सेमी सर्कल आपके पास ये रहा। उसी तरीके से मैं बोलूँ तो एक सेमी सर्कल आपके पास ये रहा और एक सेमी सर्कल आपके पास ये रहा, ठीक है। ये ड्रॉ किए गए। अब आपसे कह रहा है जो ये शेडेड रीजन है ये वाला, ठीक है, आपको इसका एरिया निकालना है। तो देखो हम इसका एरिया निकालेंगे कैसे, मैं एक बार इस फिगर को थोड़ा यहाँ से हटा देती हूँ अभी। देखो मैंने पता है क्या किया, अगर मैं इस स्क्वायर के एरिया में से ये व्हाइट वाले जो बने हुए हैं डिजाइन इनको हटा दूं तो फिर ये मेरे पास शेडेड रीजन आ जाएगा। तो स्क्वायर का एरिया तो मैं बहुत ही आसानी से निकाल सकती हूँ, निकाल सकती हूँ ना स्क्वायर का एरिया। वो कैसे निकालेंगे, साइड इंटू साइड, और साइड मुझे पहले से ही पता है, तो हम क्या करते हैं पहले वही निकाल लेते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ मैंने निकाला एरिया ऑफ स्क्वायर, कौन सा स्क्वायर था, A B C D is equals to side into side, ठीक है। तो वो आ गया fourteen into fourteen is equals to one ninety six centimetre square. चलिए ये तो हमारा निकल गया। अब हम ये साइडों के कैसे निकालें, तो देखो आप पता है क्या करो, इनको नंबर दे दो, जैसे कि फर्स्ट नंबर आप इसको दे दो, ठीक है, सेकंड इसको दे दो, थर्ड इसको दे दो और फोर्थ इसको दे दो। अब हम इन चारों को निकालेंगे एक साथ। अब वो हम कैसे निकाल रहे हैं, देखो आप देखो <clears throat> जो ये वाला है आपके पास, जिसका एडी आपके पास ये है, ये इसका मैं एरिया निकाल सकती हूँ, निकाल सकती हूँ ना, तो चलिए हम वही निकाल लेते हैं।
तो, तो फॉर्मूला होगा हमारे पास पाई आर स्क्वायर, लेकिन ये सेमी सर्कल है तो इसको टू से डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो वन बाय टू, पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाय सेवन। अब आर कितना आएगा, तो देखो ये पूरी साइड आप पे फोर्टीन है, डायमीटर है ये, तो आर आपके पास सेवन होगा, तो सेवन इंटू सेवन, इससे इसको कट कर दिया, इससे इसको कट किया इलेवन, तो इलेवन इंटू सेवन आपके पास सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। ये इस सेमी सर्कल के लिए आया जिसका डायमीटर क्या है, एडी है। अब अगर मुझे इस वाले सेमी सर्कल का निकालना हो जिसका डायमीटर ए बी है, तो सेम ही तो एरिया आएगा, है ना, क्योंकि सबकी साइड फोर्टीन ही है तो रेडियस भी सबके सेम होंगे। उसी तरीके से अगर मुझे इस वाले सेमी सर्कल का निकालना हो जिसका डायमीटर बी सी है तो भी सेम आएगा। उसी तरीके से अगर मुझे इस वाले सेमी सर्कल का निकालना हो जिसका डायमीटर सी डी है तो वो भी सेम आएगा, आएगा नहीं आएगा? तो पहले हम यहाँ पर लिख देते हैं, since radius is same for semi circle AD comma BC comma AB comma CD, तो सबके एरिया सेम आएंगे। तो चलो यहाँ लिख लेते हैं फिर हम area of all semi circle, सारे सेमी सर्कल के एरिया कितने आ जाएंगे, सेवेंटी सेवन। तो आपको ये बार बार निकालने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब हमने ये एरिया तो निकाल लिया। अब आप यहाँ पर देखो, अब मैं इस फिगर को दोबारा एक बार इसमें से ये सब हटा देती हूँ। देखो अब अगर मुझे ये फर्स्ट वाले और थर्ड वाले का एरिया निकालना हो, ये फर्स्ट जहां मैंने फर्स्ट लिखा है शेडेड रीजन और जो थर्ड लिखा है उसका निकालना हो, तो कैसे करूंगी? अगर मैं इस स्क्वायर में से ये वाला सेमी सर्कल का एरिया और ये वाले सेमी सर्कल का एरिया माइनस कर दूं तो फिर मेरे पास यही दो तो बचेंगे, बचेंगे ना। तो चलिए पहले हम फर्स्ट और थर्ड का निकाल लेते हैं, ठीक है। तो वो मैं यहाँ पर निकाल लूँ, तो इसके नीचे आपको इसके नीचे लिखना है, ठीक है। Area of region one plus region two, sorry region third, कैसे निकलेगा? Area of square A B C D, उसमें से माइनस क्या कर देंगे, इन दोनों सेमी सर्कल का area minus area of semi circle A D और area of semi circle BC, ठीक है। तो ये है आपके पास 196, इसमें से आप माइनस कर दो कितना, 77 प्लस 77, तो 196 माइनस 77 माइनस 77, ठीक है। आप चाहो तो दोनों को प्लस करके भी माइनस कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है, कैसे भी आप कर सकते हो, ठीक है ना। तो अब हमने क्या किया, 196 में से पहले 77 माइनस किए, फिर 77 की, तो हमारा आ गया 42। चलो इन दोनों का तो निकल गया। अब ऐसा करते हैं सेकंड और फोर्थ का भी निकाल लेते हैं। तो area of region second plus region four. अब इन दोनों का कैसे निकालेंगे, तो देखो अब बात कर रहे हैं हम इनकी, फिर से इसको हटा देती हूँ मैं, रुको। तो देखो अब अगर आप स्क्वायर में से इसको माइनस कर दो, इस वाले सेमी सर्कल को, इस वाले सेमी सर्कल को, तो ये दोनों आ जाएंगे, आएंगे नहीं आएंगे ये दोनों, तो वही हम यहाँ कर देते हैं, is equals to area of square minus area of semi circle C D plus area of semi circle A B. तो 196 में से वही 77 और 77 माइनस होगा तो 42 ही आ जाएगा। तो निकल गए, इन दोनों का 42 निकला और इन दोनों का 42 निकला, तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन कितना आ गया आपके पास, वो आपके पास आ गया 42 प्लस 42, तो 84 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर 29, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 30 देखते हैं अब हम। क्वेश्चन हमारे पास यहाँ, फिर हमारे पास यहाँ पर इंटरनल चॉइस दे रखी है, तो पेपर में आपको कोई सा एक करना है, अभी हम दोनों करेंगे, ठीक है। The perimeter of two similar triangles are 25 centimetre and 15 centimetre respectively. If one side of a first triangle is 9 centimetre, then the length of the corresponding side of second triangle find करनी है वो हमें, find the length of the. देखो आपसे कह रहा है यहाँ पर दो सिमिलर ट्रायंगल है, दोनों के पेरीमीटर आपको गिवन है, ठीक है। तो आप एक ट्रायंगल को मान लो एबीसी और एक ट्रायंगल को मान लो आप डीईएफ। तो इसका मतलब perimeter of triangle ABC upon में पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल डीईएफ, ठीक है। क्यों हमने ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि देखो ये दोनों सिमिलर ट्रायंगल है, ठीक है ना। चलो मैं इसको पहले वही लिख देती हूँ कि ये सिमिलर ट्रायंगल है, इसलिए इसको यहाँ से हटा के यहाँ पर शुरू करते हैं।
देखो सबसे पहली बात तो हमने यहाँ पर दो ट्रायंगल बना दिए, एक हमने ए बी सी बना दिया और एक हमने डी ई एफ बना दिया, ठीक है। और साथ साथ लिख दिया कि जो ये ट्रायंगल ए बी सी है ना वो सिमिलर है किसके, ट्रायंगल डी ई एफ के। तो इसका मतलब perimeter of triangle A B C upon में perimeter of triangle D E F. तो ए बी सी इसका ट्रायंगल का पेरीमीटर क्या होगा, सम ऑफ ऑल साइड, तो A B plus B C plus C A, ऐसे इसका भी सम ऑफ ऑल साइड, तो D E plus E F plus F D, ठीक है। अब देखो हमने पता है क्या किया यहाँ पर, ए बी और डी ई एक साथ ले ली, सिर्फ इन दोनों को ले लिया क्योंकि हमारे को एक साइड पता है दोनों की। तो पेरीमीटर है ए बी सी ट्रायंगल का 25 और डी ई एफ का है 15, ठीक है। अब वो मुझसे कह रहा है फर्स्ट ट्रायंगल की एक साइड है 9, तो ए बी मैंने इसको ही 9 मान लिया, आप किसी को भी मान सकते हो, और दूसरी वाली निकालनी है तो जो निकालनी है उसको एक्स मान लिया, ठीक है ना। बस अब हम क्या करेंगे, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई, तो 25 into x is equals to 15 into nine, x is equals to 15 into में 9 डिवाइडेड बाय 25, ठीक है। तो जब आप इसे सॉल्व करोगे तो x आपके पास यहाँ पर आ जाएगा 5.4 सेंटीमीटर। तो इसका मतलब DE आपके पास कितनी आ गई, 5.4 सेंटीमीटर। तो आपको लेंथ निकालनी थी कॉरेस्पॉन्डिंग साइड की सेकंड ट्रायंगल की, वो आ गई आपके पास 5.4 सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए अभी इसका एक और पार्ट है वो और देख लेते हैं। आपसे कह रहे हैं in an equilateral triangle ABC, D is the point on side BC such that BD is equals to 1/3 BC. Proof that 9AD square is equals to 7AB square. कह रहा है आपके पास एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है जिसकी तीनों साइड्स इक्वल होती है, ए, बी और सी, ठीक है। उस पे कह रहा है कि डी जो है वो पॉइंट है BC पे, इस तरीके से है BC पे है, इस तरीके से है कि जो BD है वो 1/3 है BC के, तो इसका मतलब मिड पॉइंट तो खैर नहीं होगा ये, तो ये हो गया मेरा डी, ठीक है। अब आपको ये प्रूफ करना है, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ आपको प्रूफ क्या करना है। Nine A D square is equals to seven A B square, ठीक है ना। तो आप सबसे पहले इसमें पता है क्या करो, कंस्ट्रक्ट कर लो खुद से, इसका ड्रॉ कर लो यहाँ पर कंस्ट्रक्शन में, वो क्या ड्रॉ कर रहे हो आप, ए एम बना लो जो परपेंडिकुलर होगी बी सी के, ठीक है। तो इसका मतलब ये भी 90 डिग्री है, अब ये भी 90 डिग्री है, ठीक है ना। आपको एक चीज गिवन है यहाँ पर कि जो बी डी है वो 1/3 है बी सी के, और अब जो बी एम है वो वन वन हाफ होगी बी सी के। क्यों? क्योंकि जो ए एम है वो परपेंडिकुलर है, तो इनको इक्वल पार्ट में कट कर रही होगी। तो दो चीजें मुझे पता है अब, ठीक है। अब मैं बात करूं कौन से ट्रायंगल की, ए बी एम की, इस वाले की, ये पूरा, ये और ये, ठीक है। इसमें मैं पाइथागोरस थ्योरम लगा सकती हूँ। इसका मतलब ए बी का स्क्वायर, क्योंकि 90 के सामने वाली हाइपोटेन्यूज होती है, is equals to A M square plus B M square, ठीक है। अब इस ए एम स्क्वायर को तो मैंने ऐसे ही रहने दिया, बी एम स्क्वायर को मैंने पता है क्या लिख लिया, वो लिख दिया मैंने B D plus D M square, लिख सकते हैं, क्योंकि जो ये बी एम है ये दो पार्ट में बटी हुई है, एक बी डी जो ये वाली हमारे को बता रखी थी और एक डी एम बट ये ना ये फिगर एक बार यहाँ और बनाती हूँ मैं, थोड़ी बड़ी बनाती हूँ ताकि आपको ये क्लियरली दिख जाए। अगर ये मेरे पास है यहाँ पर एम, अब दिख रहा है आपको कि जो ये बी एम है ये दो पार्ट में बटा है, बी डी और डी एम, वही दोनों चीज मैंने यहाँ पर लिख दी, ठीक है। अब ये ए एम स्क्वायर मैंने ऐसे ही रहने दिया और इसको ओपन कर लेते हैं। तो जब हम इसको ओपन करेंगे तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगेगा, तो A square plus B square plus two A B, ठीक है ना। अब देखो ए एम और B D square, A M square ये रहा, ये 90 डिग्री है यहाँ। अब मैं अगर इस सिर्फ छोटे वाले ट्रायंगल की बात करूं, इस वाले की, ए डी एम की, तो ये 90 डिग्री का है ए एम स्क्वायर, तो इसका मतलब ए डी स्क्वायर, इसकी जगह मैं ये लिख सकती हूँ ए डी स्क्वायर, ठीक है। इन दोनों की जगह लिख रही हूँ ये मैं ए डी स्क्वायर, एक सेकेंड इसको हटाओ, देखो इन दोनों की जगह, इन दोनों की जगह ए एम स्क्वायर ये था और डी एम स्क्वायर ये था, इन दोनों की जगह मैं ए डी स्क्वायर लिख सकती हूँ, क्योंकि इस छोटे वाले ट्रायंगल में भी मैंने पाइथागोरस थ्योरम लगा दी, तो वो होगा मेरा A D square is equals to A M square plus D M square. तो इन दोनों की जगह ये लिख दिया, ये बी डी स्क्वायर मेरे पास ऐसी है, ठीक है, और इसको मैंने ऐसी रहने दिया two B D dot D M, dot मतलब मल्टीप्लाई है यहाँ पर, ठीक है। अब आप यहाँ पर क्या करो, देखो इसको तो फिलहाल आप ऐसे ही रहने दो अभी।
और ये टू बी डी ऐसी रहने दो। और इस डी एम की जगह पता है आप क्या लिख लो, ये रहा आपके पास डी एम, इसको आप लिख दो यहाँ पर B M minus B D. आप सोच रहे होंगे हम इतना सब कुछ क्यों कर रहे हैं। देखो आपको बी डी और बी एम की वैल्यू पता है, पता है ना, इसलिए मैं ये सब कुछ निकाल लूँ कि ताकि हर चीज मेरे पास बी डी और बी एम के फॉर्म में आ जाए, ताकि मैं वैल्यूज को पुट कर सकूँ। ठीक है, अब सब चीजें आ गई। देखो ए डी स्क्वायर आपके पास ऐसे ही रहने दो, ये is equal to में याद रखिएगा ए बी स्क्वायर चल रहा है। ठीक है, अब B D square, B D कहाँ है आपके पास, ये रहा बी डी, तो बी डी की जगह आप लिख सकते हो one by three B C और ये होल स्क्वायर ऐसे ही रहने दो। ठीक है, प्लस टू बी डी की जगह फिर आप लिख सकते हो बी सी अपॉन में थ्री। ठीक है, और यहाँ पर है बी एम, बी एम की जगह पर आप लिख सकते हो बी सी अपॉन में टू, ये रहा, माइनस बी डी की जगह पे आप लिख सकते हो बी सी अपॉन में थ्री। ठीक है ना, तो ए बी का स्क्वायर is equals to, इसको आप ए डी स्क्वायर ही रहने दो, ये बन जाएगा आपके पास बी सी स्क्वायर अपॉन में नाइन, ये बन जाएगा आपके पास टू बी सी अपॉन में थ्री, और यहाँ पर अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो आएगा आपके पास three B C minus two B C upon में सिक्स। फिलहाल इसको अभी ऐसे ही रहने दो, ए डी स्क्वायर भी आप ऐसे ही रहने दो, ठीक है, इसको भी आप ऐसे ही रहने दो। अब जब आप इसे सॉल्व करोगे तो थ्री में से टू जाएगा तो वन, ठीक है, वन बी सी को टू बी सी से इंटू करेंगे तो कितना आएगा, टू बी सी स्क्वायर आ जाएगा, और यहाँ पर नीचे आ जाएगा एटीन। ठीक है, इसको इससे कट कर दो तो A B square is equals to A D square, ठीक है, और प्लस ये आपके पास बन गया to B C square upon में नाइन, बन गया यहाँ तक। अब आप इस बी सी की जगह क्या करो, ए बी लिख दो। क्यों? क्योंकि ये तो इक्विलेटरल ट्राइंगल है ना, तो इसकी तो तीनों साइड सेम होंगी। तो यहाँ पर आ गया टू ए बी स्क्वायर, और यहाँ लिख दो आप A B is equals to B C है और is equals to C A है, इक्विलेटरल ट्राइंगल। बस अब आपका आंसर आ गया। ये प्लस का था, मैं इधर ले आई, माइनस का हो गया। जब आप इसे सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा nine A D square is equals to seven A B square. बस एलसीएम लेके सॉल्व करना है। ठीक है, तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर थर्टी। थोड़ा सा ये मुश्किल क्वेश्चन जरूर था, हमने क्योंकि इसमें खुद से कंस्ट्रक्ट किया है, लेकिन आप जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि इन क्वेश्चंस में क्या करना है। ठीक है ना, चैप्टर नंबर सिक्स के ही है ये दोनों क्वेश्चंस आपके। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं।
यहाँ पर आपसे कह रहे हैं the median of a following data is 16, find the missing frequency A and B if total of the frequency is 70। तो चैप्टर नंबर 14 का ये क्वेश्चन है, आपको मीडियन दे रखा है, ये जो मिसिंग फ्रीक्वेंसी है इनकी वैल्यूज आपको निकालनी है। तो पता है आपको जब भी मीडियन दे रखा हो तो आपको सी एफ बनाना पड़ता है। तो चलिए यहाँ बनाते हैं। पहले मैंने यहाँ क्लास लिख दी 0 to 5, 5 to 10, 10 to 15, 15 to 20, 20 to 25, 25 to 30, 30 to 35 और 35 टू 40। ठीक है, उसके बाद मैंने यहाँ पर फ्रीक्वेंसी लिख दी 12 ए, फिर 12 है, फिर 15 है, फिर बी है, फिर 6, फिर 6, फिर 4 और इन सब का टोटल है मेरे पास 70। ठीक है, अब सी एफ निकाल लेते हैं। सी एफ तो चाहिए ही चाहिए मीडियन में, सी एफ पहली तो सेम रहती है, उसके बाद इनमें प्लस करते रहते हैं। तो 12 plus A, 24 plus A, 39 plus A, 39 plus A plus B, 45 plus A plus B, 51 plus A plus B और 55 प्लस ए प्लस बी। ठीक है, अब देखो आपको मीडियन दे रखा है 16, तो आप मीडियन क्लास यहाँ से निकाल सकते हो। तो मीडियन क्लास आपकी यहाँ पर आएगी ये, ठीक है ना। मीडियन का फॉर्मूला आपके पास यहाँ पर होता है L plus N by two minus C F upon में एफ इंटू में एच। सब चीज़ें आपको पता है। एल मतलब लोअर लिमिट, अच्छा मीडियन भी यहाँ हमें पता है, मीडियन आपको पता है यहाँ पर 16 है, एल मतलब लोअर लिमिट वो आपके पास यहाँ 15 है, एन बाई टू तो सेवेंटी बाई टू हो जाएगा, minus C F, C F हमेशा ऊपर वाली लेते हैं तो 24 प्लस का ए, ठीक है, और एफ वो ही लेते हैं तो 15 आ जाएगा, और एच मतलब इन दोनों के बीच का गैप क्लास इंटरवल में तो 5 हो गया, ठीक है ना। तो 16 माइनस 15, ये वाला 15 मैं पहले ही इधर ले आई, पहले ही स्टेप में, ठीक है, तो यहाँ पर आ जाएगा 35 माइनस 24 माइनस ए, और इसको इससे कट कर दिया तो यहाँ पर आ गया 3, तो 1 बचा, 16 में से 15 गया तो 1, और इस 3 को जो ये डिवाइड का इसको इधर ले आई, मल्टीप्लाई का हो गया, ठीक है। अब इसमें से इसको माइनस किया तो 11 माइनस ए आया, तो 3 is equals to 11 minus A, A की वैल्यू कितनी आ गई 11 माइनस 3, तो ए की वैल्यू आ गई 8। चलिए एक फ्रीक्वेंसी तो मुझे मिल गई है, अभी एक और चाहिए। देखो आपको यहाँ पर फ्रीक्वेंसी का टोटल दे रखा है 70, लेकिन अगर आप ये वाली सारी फ्रीक्वेंसीज को जोड़ोगे तो कितना आएगा, वो आपके पास आएगा 55 प्लस ए प्लस बी। तो इसका मतलब 55 प्लस ए प्लस बी जो है वो 70 के इक्वल है, जिसमें से अब मुझे ए की वैल्यू पता है 8 है, बी की वैल्यू नहीं पता।
ठीक है, तो यहाँ से मैंने बी की वैल्यू निकाल ली, तो 70 माइनस 55 माइनस 8, तो बी की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई, 7। तो ए और बी की वैल्यू निकालनी थी, ए की 8 आई और बी की 7 आई, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 31 हो गया। अब आते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर 32 पे। तो क्वेश्चन नंबर 32 आप पे, if the angles of elevation of the top of the candle from two coins distant A centimeter and B centimeter, A is greater than B from its base and in the same straight line from it are 30 degree and 60 degree, then find the height of the candle. कह रहा है आपको एंगल ऑफ एलिवेशन दे रखे हैं of the top of the candle, candle की टॉप से दे रखे हैं, फ्रॉम टू कॉइन्स, जो नीचे ये दो कॉइन्स है ना, यहाँ से आप टॉप ऑफ द कैंडल का एंगल ऑफ एलिवेशन दे रखा है, ठीक है, 30 और 60, और दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो क्या है, ए और बी है, जिसमें ए बड़ा और बी छोटा है, <clears throat> ठीक है। तो चलिए हम मान लेते हैं यहाँ पर फिगर हम खुद से बनाते हैं। यहाँ पर हमने माना यहाँ पर ए बी जो है ये मेरी, ये मेरी कैंडल है, ठीक है। तो दो कॉइन्स हमने यहाँ बना दिए और दोनों पे एंगल ऑफ एलिवेशन ये बन गया, ठीक है ना। एक आपको 30 दे रखा है, एक आपको 60 दे रखा है। देखो कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनको ये कंफ्यूजन होती है कि 30 पहले लिखना है या 60 पहले लिखना है। ये आपके पास अगर ओरिजिन है तो ओरिजिन से जितना दूर जाते रहते हैं ना तो एंगल उतने कम होते रहते हैं, तो 60 पहले आएगा, 30 बाद में आएगा, ठीक है ना। अब वो आपसे कह रहा है कि ए बड़ा है और बी छोटा है, इनके बीच का जो डिस्टेंस है, इसका मतलब अगर ये बी है तो फिर ये पूरा ए ये होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक का, ठीक है। इसको सी नाम दे दो और इसको डी नाम दे दो। समझ में आ गई फिगर आपको कैसे बनाई हमने। स्पेशली उन्होंने लिख के दिया है कि ए जो है वो बी से बड़ा है, तो आप इसको ए मत लेना, कई बच्चे गलती से इसको ए ले लेते हैं सी डी को, नहीं, ए ये पूरा दे रखा है आपको, ठीक है। अब हम क्या करते हैं यहाँ पर, सबसे पहले हम लगाते हैं टेन सिक्सटी। कौन से ट्राइंगल में लगा रही हूँ मैं यहाँ पर, ए बी सी में, ठीक है। तो इन ट्राइंगल ए बी सी, तो tan sixty perpendicular upon base, perpendicular A B है और बेस मेरा कितना है यहाँ पर जो है <coughs> टेन सिक्सटी ना ये वाला, तो बेस मेरा यहाँ पर हो गया बी सी, ठीक है ना। तो टेन सिक्सटी मेरे पास होता है रूट थ्री, ए बी मुझको नहीं पता, उसको मैंने क्या किया यहाँ पर लेट कर लिया कि ये मेरे पास एच है, तो मैंने यहाँ लिख दिया let A B is equals to H, ठीक है। और बेस बी सी मुझे मैंने पहले ही लेट कर लिया बी है, वो वैसे भी मुझे क्वेश्चन में दे रखा है कि उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो ए और बी में है, तो यहाँ से मैंने क्या किया एच की वैल्यू निकाल ली, वो आ गई मेरी रूट थ्री बी। चलिए अब हम क्या करते हैं, अब हम बात करते हैं दूसरे ट्राइंगल की, इन ट्राइंगल ए बी डी की। इसमें मैंने लगाया अपना टेन थर्टी, ठीक है, तो वो होगा मेरा ए बी अपॉन में बी डी, ठीक है ना। तो देखो टेन थर्टी होता है मेरे पास वन अपॉन में रूट थ्री, ए बी मेरे पास एच है और बी डी पूरा मेरे पास ए है। तो यहाँ से मैंने एच की वैल्यू निकाली तो वो आई मेरी रूट थ्री अपॉन में ए, यही आई। इसको हम मान लेते हैं इक्वेशन वन और इसको हम मान लेते हैं इक्वेशन टू, ठीक है। अब आप क्या करो, इन दोनों इक्वेशंस को मल्टीप्लाई कर दो, मल्टीप्लाइंग इक्वेशन वन एंड टू। तो right hand side right hand side से होगी और left hand side left hand side से होगी, ये टू है, ठीक है। तो h into h h square हो जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा रूट थ्री बी इंटू में रूट थ्री अपॉन में ए, तो ये आ जाएगा h square is equals to, तो अब देखो ये तो कट, एक सेकेंड, यहाँ पर हमने एच की वैल्यू, जो ये एच की वैल्यू है ना, ये आपके पास आएगी, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे हम तो root three h is equals to a, तो एच की वैल्यू आपके पास आएगी ए अपॉन में रूट थ्री, ठीक है। ये आपके पास सेकेंड इक्वेशन, ये नहीं है। चलिए अब यहाँ पर भी चेंज कर देते हैं, तो ये आ गया आपके पास ए अपॉन में रूट थ्री, तो ये तो कट हो गए, तो आपके पास बचा ए बी, ए बी बचा, यहाँ से एच आपके पास आ गया रूट ए बी और एच है मतलब आपको हाइट है तो मीटर में होगी, तो एच आ गया आपके पास रूट ए बी मीटर। तो हाइट ऑफ द कैंडल आपके पास कितनी आ गई, वो आपके पास आ गई रूट ए बी और मीटर। ए बी में क्यों आया, क्योंकि आपको यहाँ पूरा क्वेश्चन ए बी में ही दे रखा है, किसी की भी लेंथ नहीं दे रखी थी आपको, ठीक है, ना ही हाइट दे रखी थी, इसलिए ए बी में ही आंसर आएगा, ठीक है ना। चलिए लास्ट क्वेश्चन हम और देख लेते हैं यहाँ पर, जो आपके पास थर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन है, ये भी थ्री मार्क्स का है, उसके बाद फाइव मार्क्स के क्वेश्चन है, ठीक है। The mode of a following data is sixty seven, find the missing frequency x. तो ये भी आपके पास चैप्टर नंबर फोर्टीन का क्वेश्चन है, जिसमें आपको मोड दे रखा है और आपको क्या करना है, एक्स की वैल्यू, इसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है ना। अब देखो जब आपको ये मोड दे रखा है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसकी मॉडल क्लास देखनी है। तो ये रही मॉडल क्लास, तो यही होगी हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। फॉर्मूला आपके पास यहाँ पर होता है मोड का, पहले हम फॉर्मूला लिख लेते हैं। वो होता है आपके पास L plus F one minus F naught upon में two F one minus F two minus F naught और इंटू में एच होता है, ठीक है। मॉडल क्लास आपको पता है ये है, तो एल यहाँ पर लोअर लिमिट सिक्सटी होगा, मोड भी आपको पता है सिक्सटी सेवन होगा, प्लस एफ वन ये तो यही वाली होती है फिफ्टीन, एफ नॉट उसके पहले वाली होती है, इसको बोलते हैं एफ नॉट, ये है एफ वन, ये है एफ टू, ठीक है। तो एफ नॉट हो गई मेरे पास एक्स, टू एफ वन मतलब two into fifteen minus F two आगे वाली माइनस एफ नॉट पीछे वाली, इंटू में एच, एच है मेरे पास टेन। इस सिक्सटी को मैं पहले ही इधर ले आई, ठीक है ना।
अब यहाँ पर देखो आप, यहाँ पर आपके पास बचा फिफ्टीन माइनस एक्स और यहाँ पर आया thirty minus twelve minus x into में टेन, ठीक है। तो फिफ्टीन माइनस एक्स और यहाँ पर आ जाएगा एटीन माइनस एक्स इंटू में टेन, तो यहाँ पर आ गया सेवन, ठीक है। अब हम इसको क्या करते हैं, इसको ऐसे लिख लेते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो सेवन के साथ ही आ गया एटीन माइनस एक्स और यहाँ पर हो गया one fifty minus fifteen x, multiply किया तो one twenty six minus seven x is equals to one fifty minus fifteen x, तो one twenty six minus one fifty minus fifteen x minus seven x, ठीक है ना। अब जब आप इसमें से वन ट्वेंटी सिक्स में से वन फिफ्टी को माइनस करोगे तो माइनस का ट्वेंटी फोर आएगा और ये यहाँ के प्लस का हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपके पास यहाँ पर आ जाएगा एट, ये माइनस का है तो इधर आके ये प्लस का हो जाएगा, ठीक है। अब फिफ्टीन में से सेवन जाएगा तो आपके पास यहाँ पर एट बचेगा, ठीक है ना। अच्छा, हमने यहाँ मिस्टेक कर दिया है, टेन को एक्स से इंटू करेंगे तो टेन एक्स आएगा, ठीक है, इसको भी हम टेन कर देते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आ गया आपके पास माइनस का थ्री एक्स, माइनस से माइनस कट गया, एक्स आपके पास कितना आ गया ट्वेंटी फोर अपॉन में थ्री, कट किया तो मेरा एट आ गया। मुझे एक्स की वैल्यू निकालनी थी मिसिंग फ्रीक्वेंसी, तो एक्स की वैल्यू मेरे पास यहाँ पर कितनी आ गई, एट आ गई, ठीक है। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, ठीक है। ठीक है, तो आपके पास ये थ्री मार्क्स वाले क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। अब जो ये नेक्स्ट सेक्शन है जिसमें हम फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस देखेंगे, ये हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम ये थर्टी फोर से थर्टी सिक्स तक के क्वेश्चंस भी कर लेंगे, फोर क्वेश्चंस हैं ये हमारे पास, ठीक है ना। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.